नमस्कार दर्शकों, मैं हूं भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आप देख रहे हैं यूट्यूब का कानूनी ज्ञान चैनल। दर्शकों, आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि बंटवारे के लिए आवेदन पत्र कौन पेश कर सकता है, बंटवारा कितने प्रकार का होता है और बंटवारे का आवेदन पत्र प्रस्तुत करने के बाद में यदि किसी प्रकार की कोई आपत्ति आती है तो उसका निराकरण किस प्रकार से किया जा सकता है। तो आगे बढ़ने से पहले मेरा आपसे निवेदन है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को आप फटाफट लाइक कर ही दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल और आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दर्शकों, बंटवारे के लिए आवेदन पत्र कौन व्यक्ति पेश कर सकता है? तो देखिए, जैसे कि यदि किसी गाँव में कोई कृषि भूमि स्थित है और उस कृषि भूमि के राजस्व दस्तावेज अर्थात सरकारी कागजों में एक से अधिक लोगों के नाम दर्ज है, तो उनमें से कोई भी एक व्यक्ति या एक से अधिक व्यक्ति जो कि बंटवारा करवाना चाहते हैं, अर्थात अपने खेत का विभाजन करवाना चाहते हैं, अपने खाते का विभाजन करवाना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति तहसीलदार महोदय को बंटवारे के लिए मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा एक सौ अठहत्तर के तहत आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकते हैं। अब आगे हम इस बात को समझेंगे कि बंटवारा कितने प्रकार का हो सकता है। तो देखिए, बंटवारा मुख्यतः दो प्रकार का होता है, एक होता है सहमति से बंटवारा और एक होता है एक तरफा बंटवारा। तो सबसे पहले हम यह समझ लेते हैं कि सहमति से बंटवारा किसे कहा जाता है। तो देखिए, यदि किसी कृषि भूमि खाते पर एक से अधिक कृषकों के नाम दर्ज है और उनमें से यदि सभी कृषक जो है वह सहमत हो जाते हैं और अपने सभी के हस्ताक्षर से किसी आवेदन पत्र को तहसीलदार महोदय या नायब तहसीलदार महोदय के समक्ष पेश करते हैं और वहां पर बंटवारे के लिए सभी लोग सहमति व्यक्त करते हैं और सहमति से जब आदेश पारित हो जाता है तो इस प्रकार के आदेश को सहमति का बंटवारा कहा जाता है। लेकिन जो एक तरफा बंटवारा रहता है वह किसे कहते हैं, उसे भी हम आगे समझ लेते हैं। तो देखिए, यदि किसी गांव में या किसी शहर में एक से अधिक लोगों के नाम पर कोई भूमि स्थित है, उस खाते की भूमि का विभाजन करवाने के लिए सभी कृषकों के द्वारा सहमति से आवेदन पत्र प्रस्तुत नहीं किया जाता है। उनमें से कुछ लोगों के द्वारा सहमति व्यक्त की जाती है और कुछ लोगों के द्वारा सहमति व्यक्त नहीं की जाती है, या किसी एक व्यक्ति के द्वारा कोई आवेदन पत्र अपने हिस्से के मान से बंटवारा करवाने के लिए प्रस्तुत किया जाता है, तो ऐसी स्थिति में जो आवेदन पत्र प्रस्तुत किया जाता है उसे एक तरफा बंटवारा या विवादित बंटवारा या असहमति का बंटवारा कहा जाता है। अब हम यह समझने वाले हैं कि बंटवारे के लिए आवेदन पत्र किस प्रकार से पेश किया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले क्या करना रहता है कि यदि किसी व्यक्ति के नाम पर कोई भूमि है या अनेक व्यक्तियों के नाम पर कोई भूमि खाता है, तो उस खाते की खतौनी अर्थात किश्तबंदी खतौनी को निकालना है, अर्थात उसकी सर्टिफाइड कॉपी निकालना है। उसके बाद में उस खतौनी के अनुसार आपको बंटवारे का आवेदन पत्र तैयार करना है। यदि मौके पर विभाजन हो चुका है और हर व्यक्ति को, हर खातेदार को अलग-अलग खेत प्राप्त हो चुके हैं, तो उस प्रकार से अपने आवेदन पत्र में उसका वर्णन करना है। और यदि मौके पर विभाजन नहीं हुआ है और हिस्से के अनुसार विभाजन करवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आवेदन पत्र प्रस्तुत करना है और उसमें यह लिखना है कि हम हिस्से के मान से इस खाते का विभाजन करवाना चाहते हैं, इसलिए हमारे द्वारा यह आवेदन पत्र प्रस्तुत किया गया है। तो देखिए दर्शकों, बंटवारे के लिए आपको किस प्रकार से आवेदन पत्र तैयार करना है और कैसे पेश करना है। तो देखिए, इसके लिए आपको क्या करना है कि जो भूमि किसी भी गांव में स्थित है या शहर में स्थित है उसकी किश्तबंदी खतौनी आपको निकालना है। किश्तबंदी खतौनी में जिन लोगों के नाम है उनके नाम के अनुसार ही आपको आवेदन पत्र प्रस्तुत करना है और आपको यह बताना है कि मौके पर आपका विभाजन हो चुका है। यदि आपका विभाजन हुआ है तो आपको इस बात को लिखना है और यदि आपका मौके पर विभाजन नहीं हुआ है तो आपको यह लिखना है कि हम हिस्से के अनुसार विभाजन करना चाहते हैं और इस अनुसार, हिस्से अनुसार हमारे खाते का बंटवारा किया जाए और मौजा पटवारी महोदय से फर्द अर्थात प्रतिवेदन आहूत किया जाए और इस उसके अनुसार राजस्व दस्तावेजों में हमारे बंटवारे को दर्ज किया जाए। अब उस आवेदन पत्र के साथ में आपको कौन-कौन से दस्तावेज पेश करना है उसकी भी हम आगे चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए दर्शकों, उस आवेदन पत्र के साथ में आपको किश्तबंदी खतौनी पेश करना है। यदि उस खाते में से किसी सहकृषक के द्वारा किसी भूमि का अंतरण कर दिया गया है, अर्थात किसी कृषक ने अपने हिस्से में से किसी भूमि को बेच दिया है, दान कर दिया है, विनिमय कर दिया है या बंटवारे के माध्यम से किसी अन्य व्यक्ति को अंतरित कर दिया गया है, तो ऐसा वर्णन आपको अपने आवेदन पत्र में भी करना है और उसके साथ में उस दस्तावेज को भी पेश करना है जिसके माध्यम से कि किसी सहकृषक के द्वारा उसके हिस्से की भूमि को उस खाते में से अंतरित कर दिया गया है। क्योंकि विभाजन के समय जब तहसीलदार महोदय आदेश पारित करेंगे तो तहसीलदार महोदय उस डॉक्यूमेंट के आधार पर अर्थात उस दस्तावेज के आधार पर जिसके आधार पर कि किसी सहकृषक ने अपना हिस्सा उसमें से अंतरित किया है, उतना हिस्सा उसका तहसीलदार महोदय कम करते हुए शेष हिस्सा उसको प्रदान कर देंगे। यदि उस सहकृषक के द्वारा अपना संपूर्ण हिस्सा उसमें से अंतरित कर दिया गया है तो ऐसी स्थिति में उसको उसके हिस्से में कोई संपत्ति प्राप्त नहीं होगी और शेष खाते का जो सहकृषक है उनके बीच में बंटवारा हो जाएगा। देखिए दर्शकों, बंटवारा का आवेदन पत्र जब तहसीलदार महोदय के समक्ष पेश किया जाता है या नायब तहसीलदार महोदय के समक्ष पेश किया जाता है तो तहसीलदार महोदय के द्वारा या नायब तहसीलदार महोदय के द्वारा उस प्रकरण में विज्ञप्ति जारी की जाती है, अर्थात इस प्रकार की उद्घोषणा जारी की जाती है कि अमुक अमुक व्यक्ति के द्वारा बंटवारे के लिए आवेदन पत्र हमारे समक्ष प्रस्तुत किया गया है। यदि इस बंटवारे से किसी भी व्यक्ति को किसी भी प्रकार की कोई आपत्ति है तो आप आपत्ति दर्ज करवा सकते हैं। साथ ही साथ दर्शकों, उस प्रकरण से संबंधित पक्षकारों को अर्थात उस खाते के सहकृषकों को भी सूचना पत्र जारी किया जाता है और उनसे जवाब तलब किया जाता है। यदि उन लोगों के द्वारा उपस्थित होकर जवाब प्रस्तुत नहीं किया जाता है या वे उपस्थित ही नहीं होते हैं तो ऐसी स्थिति में उनके विरुद्ध एक पक्षी कार्रवाई की जाती है और बाद में प्रकरण की सुनवाई की जाती है। यदि किसी व्यक्ति के द्वारा उसमें आपत्ति की जाती है तो फिर तहसीलदार महोदय के द्वारा उस आपत्ति का निराकरण भी किया जा सकता है। यदि तहसीलदार महोदय को ऐसा लगता है कि इसमें किसी व्यक्ति का हित प्रभावित हो रहा है, अर्थात किसी का हक जो है वह प्रभावित हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा एक सौ अठहत्तर के परंतु के अनुसार कार्रवाई कर सकते हैं। देखिए दर्शकों, अब हम इस बात को भी समझ लेते हैं कि यदि बंटवारे में किसी प्रकार की कोई आपत्ति आती है तो उसका निराकरण किस प्रकार से किया जाता है। देखिए दर्शकों, मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा एक सौ अठहत्तर के परंतुक में आया है कि यदि बंटवारे में स्वत्व से संबंधित कोई प्रश्न आता है तो उसके निर्धारण के लिए तहसीलदार महोदय जो है वो तीन माह के लिए उस प्रकरण को स्थगित कर सकते हैं, अर्थात तीन माह के लिए उस बंटवारे की कार्रवाई को रोक सकते हैं और जो व्यक्ति स्वत्व का प्रश्न उठाता है उस प्रकरण में उस पक्षकार को यह निर्देशित कर सकते हैं कि आप तीन माह के अंदर इस प्रकरण को रोके जाने के लिए सिविल न्यायालय से स्टे लेकर आइए और यदि आप स्टे लेकर नहीं आते हैं तो प्रकरण की कार्रवाई जो है वापस से शुरू कर दी जाएगी और रिकॉर्ड के अनुसार ही बंटवारा कर दिया जाएगा। अर्थात रिकॉर्ड से मतलब होता है कि किश्तबंदी खतौनी में जितने नाम है और जितना जिसका हिस्सा बन रहा है उस अनुसार खाते का विभाजन कर दिया जाएगा। तो ऐसी स्थिति में जो व्यक्ति यह आपत्ति करता है कि जो बंटवारा आवेदन प्रस्तुत हुआ है वह गलत हुआ है और बंटवारा आवेदन पत्र में गलत बातें लिखी गई है और जो आपत्ति करता है उसको जो है कम भूमि प्रदान की जा रही है, जबकि उसकी भूमि जो है उसका हक जो है अधिक बनता है, तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को, उस आपत्तिकर्ता को सिविल न्यायालय में जाना होगा और सिविल न्यायालय से स्टे लेकर आना होगा। अगर आपत्तिकर्ता जो है वह सिविल न्यायालय नहीं जाता है और सिविल न्यायालय जाता भी है और वहाँ से यदि उसको स्टे नहीं मिलता है तो ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय जो है वे अपने समक्ष विचाराधीन प्रकरण को पुनः तीन माह के बाद में विचारण में ले सकते हैं और रिकॉर्ड के अनुसार उस खाते का विभाजन कर सकते हैं। अब दर्शकों यह भी समझ लेते हैं कि जब तहसीलदार महोदय के द्वारा आदेश पारित किया जाता है तो उस आदेश के बाद में क्या होता है। तो देखिए दर्शकों, जब तहसीलदार महोदय के द्वारा बंटवारे का आवेदन पत्र स्वीकार किया जाता है तो ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय के द्वारा एक अमल आदेश मौजा पटवारी महोदय को अर्थात हल्का पटवारी महोदय को जारी किया जाता है और उनके द्वारा उस अमल आदेश के आधार पर बंटवारे की प्रविष्टि जो है वह वर्तमान राजस्व लेखों में कर दी जाती है और उसके बाद में सभी कृषकों के या जिस कृषक ने अपना बंटवारा चाहा है उसका खाता अलग निर्मित हो जाता है।
तो दर्शकों, मैं विश्वास रखता हूं कि आज की दी गई जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण रही होगी। अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।